हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपके चैनल हैपपे ओनलाइन अश्टडी में रिलिवेंट टीपी सी का 17 जनवरी का पर्थम पाली का कोश्चन इस वीडियो में डिसकर्स करेंगे जो भी कोश्चन हमारे पास आया हैं 100% सही हैं और मेमोरी बेस्ट कोश्चन है अभी की द्वार भीजा गया कोश्चन है अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिपिकेशन और कर दीजिए ताकि सबसे पहले नोटिपिकेशन आपको मेरे वीडियो का आपके पास पहुंचे तो च द्वारा आपका रसुई गेस दिया जा रहा था यह आपका कब से स्टार्ट हुआ था 2016 से लोकसवा का पर्थम महिला स्पीकर कौन थे तो आपका राय टेंसर हो जाएगा मीरा कुमार बात कर लेते हैं दूसरी महिला स्पीकर तो आपका सुमित्रा महाजन और पर्थम लोकस स्पीकर कौन है तो इसको भी देख लेते हैं ओम बिरला मोहन जोदोडो की खोज किसने की थी तो मोहन जोदोडो की खोज आपका राखाल दास बनर जी ने किये थे राखाल दास बनर जी 1922 यह कहां पर है तो पाकिस्तान के सिंध के लरकाना जिले में हैं सिंदु घाटी के नदी के तटपर है हडपा जो है आपका राभी नदी के किनारे है इसकी खोज करता आपका दयाराम सानी और माधव सवरूप के द्वारा बत्स के द्वारा क्या गया है यह आपका 1921 में खोजा गया और यह आपका 1922 में यह आपका पाकिस्तान के मोंट गोमरी जिला में इस तो भारत की सबसे लंबी राष्टी मार्ग कौन सी है तो भारत की सबसे लंबी राष्टी मार्ग अनच 44 है तो यह आपको याद रखना है अनच 44 सिरी नगर से कन्या कुमारी तक इसकी लेंद है नालंदाव इस विद्याले किस ने बनवाया था तो नालंदाव इस विद्याले आपका कुमार गुप्त ने बनवाया था आपका कहा है तो बिहार में है बैरो मीटर का उपयोग किसमे होता है तो बैरो मीटर का उपयोग आपका या उपकरन बायू दाब मापने के काम में आता है बैरो ग्राफ को भी जान लेते हैं या बायू के दाब में होने वाली परिवर्तन को मापा जाता है बैरो ग्राफ आप आपका बायू दाब में फ्रिवर्तन को होने वाले मापों को मापा जाता है और यह आपका बायू दाब मापने के काम में आता है बैरो मीटर इसका उप्योग उड़ते हुए बिमान में अल्टी मीटर का उप्योग आपका उड़ते हुए बिमान में उचाई मापने के लिए क और घनत तो मापने के काम में आता है एरो मीटर नेक्स्ट है गैलवेनो मीटर इसका उपयोग छोटे बिद्धुत परिपत में बिद्धुत धारा दिसा एबं निर्देश मापने में काम आता है गैलवेनो मीटर next आता है hydrometer इसको भी देख लेते हैं यह उपकरन ऐसा है जो धर्मों के आप्वेक्षित घनत को धर्मों लिखा गया है दर्बों के आप्वेक्षित घनत को ग्यात करते हैं हाइग्रो मीटर को भी देख लेते हैं, यह आपका हैड्रो है, यह आपका हैग्रो है, तो इस उपकरन के द्वारा पानी के अंदर धोनी की तरंग गन्ना करने में कामाने वाला उपकरन है, एक हता है फैदो मीटर, यह यह अंदर समुदर की गहराई मापने के काम में आता है, तो इतना आप लोग याद रखेए इस related topic से आप लोग देख कर जाएए मानव पहला रोबोट कौन था? पहला रोबोट बिश्व का कौन था? कौन है? सोफिया जो की आपका बिश्व में है मधुबनी penting कहा है? वोट मेटर किसके लिए इस्तिमाल होता है? वोल्ट मेटर आपका बिद्धूत मापने के काम में है तो गूगल एक ब्राउजर है, कल के वीडियो में बताये थे जितनी भी ब्राउजर है गूगल मोजिला फायरवोक्स क्रोम गूगल क्रोम यह सारे आपके ब्राउजर है तो वह वेले वीडियो नहीं देखे हैं तो उसको भी देख लीजिए आप लोग यूएनो को हेड़कॉर्टर कहा है तो यूएनो का हेड़कॉर्टर आपका न्यूयार्क में है इसको भी बता इसके अस्थापना की बात कर ले तो इसकी अस्थापना आपका अपरेल 1948 को वह था इसकी हेड़कॉर्टर आपका जिनेबा में सूट जर्लेंड में नेक्स्ट को सने आपका चंद्रियान दुत्ते कब लॉँच हुआ था इसको भी डिसकर्स किये थे पिछले वाले वीडिय लौंच आपका 22 अक्टूबर 2008 को हुआ था मोतियों का सहर किसे का जाता है तो हैदराबाद तो इस रिलेटेड टोपिक से देख लेते हैं कुछ कोस्चन साथ पहाड़ियों का नगर किसे कहते हैं तो रोम को पोप का सहर आपका रोम संसार की छत पामीर का पठार मसालों का साथ टापों का नगर मुंबई स्टेट गवर्नर का बर्नर किस अनुच्छेद के तहत है तो यह किया जाता है तो अनुच्छेद आपका एक सो तिरपन में इसका जिक्र किया गया है अनुच्छेद 72 से कोस्चन है तो राष्टपती को छमादान की सकती है इसमें प्लास्ट किया था ठोक सेंटरेल प्रोसेशिंग यूनिट ये कोस्टन रिपीट के बहुत वार हो रहा है चंद्रयान 2 का नाम क्या था एक कोस्चन था ँतकào तो इसका विक्रम लेंडर था जो आपका इसका नाम डॉक्टर विक्रम सरा भाई के नाम पर रखाए गया है जिसे भारतिय अंतरिक्ष कारकरम का जनक भी कहते हैं तो यह आपको याद रखना है निक्स्ट कोस्टन आपका यूनोविसको चसे समबंदित कोस्टन थे कि 2011 में 12 म को सामिल किया गया तेरह में राजस्थान की पहाड़ियों के सामिल किया गया 2014 में आपके महान हिमाले राष्टी उद्धान हिमाचल परदेश में है जो उसको सामिल किया गया और रानी की बाव और नालंदा विस्विद्याले को ही 2014 में ही सामिल किया गया 2016 में आपका कंचन ज भी सामिल किया गया और 2018 में मुंबई की विक्टोरियन गोथिद आठ डेको बिल्डिंग को सामिल किया गया और आपका 2019 में जैपूर सहर को भी सामिल किया गया जो आपका राजस्थान में है और 2020 में आपका गौालियर और और चा जो आपका मद्धपरदेश में स्थित है इस अजन्ता की गुफाओं को 1983 में और आगरा के खिला और ताज महल को भी 1983 में सामिल किया गया कोनार्क मंदिर को कब सामिल किया गया तो 1984 में बलेक पैगोंडा को भी सामिल इसे बलेक पैगोंडा के नाम से जानते हैं कोनार्क मंदिर को तो महाबली पूरम को भी आपका 1984 में ही सामिल किया गया तो ये सब आपको फ्यक्ट याद रखना है इसको अल्रेडी पहले भी डिसकर्स कर चुके हैं एक कोस्चन था आपका ASI का मुख्याले है तो ASI का फुलफोर मोता है आपका Archaeological Survey of India इसका मुख्याले आपका नई दिल्ली में है तो यहां से कोस्चन एक बने है United Nation University कहाँ है United Nation University कहाँ है सैयुक्त राष्ट बिस्विद्याले कहाँ है तो जपान में है एक कोस्चन यहां से आया था I hope कि वी वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा काफी helpful लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लीजी और जितने भी फ्रेंट से आपके उसमें वीडियो को सेर कर दीजी ताकि सभी को पता चल से के किस टाइब के question पूछे जा रहे हैं जितने भी एक्स्ट्रा बाते होते हैं हम वीडियो के last में discuss करते हैं ताकि आपका time waste ना हो पहले वीडियो को आप लोग देखिए उसके बाद कुछ जो भी information हमको देना होता है last में बताते हैं हमारे channel पर आपको tricky video, exam analysis और जो भी current affair के topic होते हैं उस related video हम लाते हैं अगर इसका पीडियाप आप लोग को चाहिए तो हमारे telegram से जाके जूर सकते हैं तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए मिलते हैं next video में जैहिन जैभालत